Hey students, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए MSc 1st Semester Zoology के second paper Structure and Function of Invertebrates exam 2024 to 2025 के मोस्ट Important Questions लेकर आई हूँ, जो कि ऑल यूनिवर्सिटी वालों के लिए है। और ये सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। सबसे पहले हम यूनिट फर्स्ट के Important Question देखेंगे, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन है सिलोम संगठन को समझाइए। सेकेंड क्वेश्चन है मेटाजोआ की उत्पत्ति का वर्णन कीजिए। थर्ड क्वेश्चन है वास्तविक सिलोम क्या है, उदाहरण सहित समझाइए। फोर्थ क्वेश्चन है संघ प्रोटोजोआ में प्रचलन के विभिन्न अंगों का वर्णन कीजिए। फिफ्थ क्वेश्चन है अकशेरुकी प्राणियों में सिलोम के विभिन्न प्रकारों का वर्णन कीजिए। सिक्स क्वेश्चन है कूटपाद के द्वारा प्रजनन एवं असिलोमेट पर टिप्पणी लिखिए। सेवेंथ नंबर पे है इकानोडर्मेटा में हाइड्रोस्टेटिक मूवमेंट को समझाइए। अब अगला देखेंगे यूनिट सेकेंड के Important Question, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन है संघ मोलस्का में भोजन ग्रहण करने एवं पाचन की विधि का वर्णन कीजिए। सेकेंड क्वेश्चन है कीटों में श्वसन तंत्र का वर्णन कीजिए। थर्ड क्वेश्चन है श्वसन की क्रियाविधि पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। फोर्थ क्वेश्चन है अकशेरुकियों के श्वसन अंगों की वर्णन कीजिए। फिफ्थ क्वेश्चन है श्वास नली द्वारा श्वसन का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट देखेंगे यूनिट थर्ड के Important Question, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन है संघ आर्थ्रोपोडा के उत्सर्जी अंगों को विस्तार से समझाइए। सेकेंड क्वेश्चन है संघ प्रोटोजोआ में उत्सर्जन तथा परासरण नियम को समझाइए। थर्ड क्वेश्चन है पाइला के उत्सर्जन तंत्र का वर्णन कीजिए। फोर्थ क्वेश्चन है कशेरुकियों के उत्सर्जन अंगों का वर्णन कीजिए। फिफ्थ क्वेश्चन है संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, जिसमें फर्स्ट टॉपिक है एनेलिडा में रक्त वाहिका तंत्र। सेकंड टॉपिक है आस्मोरेगुलेशन तंत्र। थर्ड टॉपिक है उच्च कशेरुकियों जीवों में उत्सर्जन। अब अगला देखेंगे यूनिट फोर्थ के Important Question, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन है सिलेंट्रेटा के तंत्रिका तंत्र का वर्णन कीजिए। सेकेंड क्वेश्चन है झींगा प्रॉन के तंत्रिका झींगा प्रॉन को बोलते हैं, ठीक है, के तंत्रिका तंत्र का वर्णन चित्र सहित कीजिए। देखिए जितने भी प्रश्न हैं सभी में अगर आप चित्र बनाते हैं तो आपको बहुत ही अच्छा नंबर मिलेगा, साथ ही एक्सप्लेन भी अच्छे से कर पाएंगे, ठीक है। तो सभी में डायग्राम बनाने की कोशिश करिएगा। थर्ड क्वेश्चन है, संघ एनिलिडा के तंत्रिका तंत्र का वर्णन कीजिए। फोर्थ क्वेश्चन है, संघ इकानोडर्मेटा के तंत्रिका तंत्र का वर्णन कीजिए। सभी को चित्र के साथ बनाने की कोशिश करिएगा, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन है, हाइड्रा का तंत्रिका तंत्र का वर्णन कीजिए। सिक्स क्वेश्चन है, आदिम तंत्रिका तंत्र, जिसे प्राथमिक तंत्रिका तंत्र भी कहा जाता है, का वर्णन कीजिए। अगला देखेंगे यूनिट फिफ्थ के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, मोलस्का के लार्वल रूपों का वर्णन कीजिए एवं विकासात्मक महत्व समझाइए। सेकेंड क्वेश्चन है, इकाइनोडर्मेटा की लार्वल रूपों का वर्णन कीजिए। थर्ड क्वेश्चन है, वेलिगर लार्वा को विस्तार पूर्वक समझाइए। फोर्थ क्वेश्चन है, ट्रीमेटोडा लार्वा का चित्र सहित वर्णन कीजिए। फिफ्थ क्वेश्चन है, टिप्पणी लिखिए, जिसमें फर्स्ट टॉपिक है संयुक्त नेत्र, सेकेंड टॉपिक है संकुचनशील। अब अगला देखेंगे सिक्स नंबर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिसमें है अकशेरुकी जीवों में लार्वा के रूपों का एवं विकासात्मक महत्व का वर्णन कीजिए। हमारा प्रश्न यहीं खत्म हुआ। अगर आपको हमारे चैनल से हेल्प मिलती हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट कर कर बताएं कि अगली वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए। जो नए हैं वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल में आपको MSc की सारी नोट्स भी मिलेंगी। Thank you.